सात वर्षीय बच्ची के साथ दुष्कर्म, जान से मारने और खेत में शव दफनाने वाला आरोपी गिरफ्तार। दूसरी कक्षा में पढ़ने वाली छात्रा का 28 फरवरी को घर से हुई लापता, तीन दिन बाद शव जंगल से बरामद। फिरोज़पुर झिरका खंड के एक गांव में कक्षा दूसरी में पढ़ने वाली सात वर्षीय बच्ची के साथ दुष्कर्म, जान से मारने और शव को दफनाने का मामला प्रकाश में आया है। पुलिस ने इस मामले में गांव के ही परिजन आरोपी को गिरफ्तार करने में कामयाबी हासिल की है। पुलिस ने मौके से शव बरामद कर शव को पोस्टमार्टम हेतु मांडीखेड़ा अस्पताल में पहुंचा दिया है और आरोपी को गिरफ्तार कर आगामी कार्रवाई शुरू कर दी है। प्राप्त जानकारी के अनुसार खंड के एक गांव में 28 फरवरी को कक्षा दूसरी में पढ़ने वाली सात वर्षीय एक बच्ची अपने घर से लापता हो गई, जिसे गांव में ढूंढने पर जब नहीं मिली तो उस बच्ची के गुमशुदगी की रिपोर्ट फिरोज़पुर झिरका थाने में दर्ज करा दी गई। पुलिस द्वारा इस मामले में गहनता से छानबीन की गई तो गांव में एक परिजन पर शक होने पर सख्ती से पूछताछ की गई तो आरोपी ने सारी कहानी बयां कर दी। आरोपी युवक द्वारा खेत में दफनाए हुए शव को भी पुलिस की मौजूदगी में बरामद किया गया। थाना प्रबंधक अमन सिंह ने जानकारी देते हुए बताया कि मृतक बच्ची के पिता ने तीन दिन पूर्व अपने घर से लापता हो गई, जिसकी गुमशुदगी की रिपोर्ट स्थानीय थाना फिरोज़पुर झिरका में उनतीस फरवरी को दर्ज कराई गई। पुलिस द्वारा इस मामले में जब शक के आधार पर बच्ची के ही एक परिजन से पूछताछ की गई तो वो घबरा गया, जिससे पुलिस को उस पर शक हो गया और पुलिस ने सख्ती से पूछताछ की तो आरोपी ने सारी कहानी बयां कर दी। पुलिस द्वारा इस मामले में युवक के खिलाफ विभिन्न धाराओं के तहत मामला दर्ज कर शव को पोस्टमार्टम हेतु शव को अपने कब्जे में लेकर मांडीखेड़ा अस्पताल में भिजवा दिया गया है। आरोपी युवक अब्बास उम्र 27 वर्ष पुलिस की हिरासत में है। रिपोर्ट के तथ्य के आधार पर अन्य धाराएं जोड़कर कड़ी कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी।
सर, फिरोज़पुर झिरका थाना अंतर्गत एक बड़ा ही दर्दनाक मामला सामने आया है। अभी तक पुलिस द्वारा क्या कार्रवाई अमल में लाई गई है?
देखिए, एक उनतीस तारीख को शाम को हमें थाना में एक कंप्लेंट प्राप्त हुई, जिसमें एक सात साल की बच्ची लापता थी, जिस पे हमने केस रजिस्टर करके और उसके इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट की। इन्वेस्टिगेशन के दौरान बच्ची को तलाश किया गया और इसमें एक युवक के ऊपर शक होने के ऊपर हमने उसको पूछताछ की गई। उससे पूछताछ के दौरान सामने आया कि उस आरोपी ने बच्ची को मार के और खेतों में दबा दिया है, जिस पे आरोपी को अरेस्ट किया गया। अरेस्ट करके <clears throat> ड्यूटी मजिस्ट्रेट नियुक्त करके ड्यूटी मजिस्ट्रेट को लेके और सीन ऑफ क्राइम टीम को लेके बच्चे की बॉडी को रिकवर किया गया। खेत में दबा रखा था, वहाँ से रिकवर किया गया और उसका आज पोस्टमार्टम करके और बॉडी को परिजनों के हवाले किया गया।
तो सर आरोपी है जिसको आप बता रहे हैं, राउंड अप आरोपी को किया गया है, तो आरोपी का क्या नाम है, आरोपी कौन से गांव का रहने वाला है?
जी। आरोपी देखिए का अब्बास नाम है और थाने के एरिया में दोहा गांव का रहने वाला है।
अच्छा, तो बताया जा रहा है कोई आरोपी बिल्कुल रिलेशन में था लड़की के, ऐसा भी कुछ बताया जा रहा है।
हाँ, आरोपी मृतक जो लड़की है उसका चाचा लगता है, कजन चाचा है।
तो सर सोशल मीडिया की अगर बात करें, अफवाह उड़ाई जाने की भाई लड़की के साथ कोई रेप वगैरह हुआ है, ऐसी भी कोई मामला सामने आ रहा है?
देखिए, अभी इसमें पोस्टमार्टम करवाया गया है और अभी रेप की कोई पोस्टमार्टम रिपोर्ट की पुष्टि नहीं है, लेकिन आरोपी ने पूछताछ के दौरान बताया कि उसने रेप करने की कोशिश की है।
तो सर क्या कोई और भी रिमांड पर लेने की कोई तैयारी है आरोपी से और अन्य किसी वारदात यानी कि पूछताछ की जाएगी इसमें?
नहीं, आरोपी को आज कोर्ट में पेश किया जा रहा है।